नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कच्चे पपीते की हलवे की रेसिपी। मैंने पिछले वीडियो में kacche papite ki bhujia की रेसिपी शेयर की थी। कच्चे पपीते के बहुत सारे फ़ायदे हैं, इसलिए इसे अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। तो यहाँ पर हमने एक छोटे साइज़ का कच्चा पपीता लिया था, उसे छीलने के बाद धो करके इसके बीच वाले पार्ट को हमने निकाल दिया था और इसे अब हम कद्दूकस करेंगे। इसे ज़्यादा बारीक वाले से आप कद्दूकस नहीं करें, थोड़े से मोटे जो होते हैं उससे हम कद्दूकस कर लेंगे। kacche papite ka halwa खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बिल्कुल पता भी नहीं चलता कि ये कच्चे पपीते का बना हुआ है। कच्चे पपीते में कैलोरीज भरपूर मात्रा में होती है और बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भी पाए जाते हैं। तो ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। हमें पपीता किसी भी तरह से ज़रूर खाना चाहिए, चाहे वो कच्चा हो या पका हुआ हो। कच्चा पपीता को आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं या इसकी कोई भी रेसिपी आप सब्जी, भुजिया, अचार, आप कुछ भी बना करके खा सकते हैं। आप एक बार मेरे तरीके से kacche papite ka halwa बना करके ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक आप ज़रूर करें। तो यहाँ पर हमने एक पीस को कद्दूकस कर लिया है, आपको इसी तरीके से सारे पपीते को कद्दूकस कर लेना है। तो यहाँ पर हमने सारे पपीते को कद्दूकस कर लिया है और साथ में इसमें ऐड करने के लिए हमने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जिसे हमने कट कर लिया, बादाम, थोड़े से किशमिश और थोड़े से काजू, साथ में दो इलायची। हलवा बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया था और इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच घी। और जब घी मेल्ट हो जाएगा तो सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लेंगे। यहाँ घी हमारा गर्म हो चुका है, तो सबसे पहले ऐड करेंगे इसमें काजू और इसे थोड़ी देर फ्राई करेंगे। और जब इसका कलर चेंज हो जाएगा तो उस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए बादाम और दो से तीन सेकंड के लिए इसे भी फ्राई कर लेंगे। दो से तीन सेकंड इसे फ्राई करने के बाद इसमें ऐड कर देंगे किशमिश और इसे भी इन सभी के साथ हमें तीन से चार सेकंड के लिए फ्राई कर लेना है। इसे फ्राई करते समय आप ध्यान रखें ड्राई फ्रूट्स हमारा जले नहीं, इसे हल्का सा फ्राई करना है।
और आप देख सकते हैं हमारा ड्राई फ्रूट सारा फ्राई हो चुका है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। हमने सारे ड्राई फ्रूट्स को एक प्लेट में निकाल लिया और इसमें थोड़ा बहुत घी बच गया है, तो उसी कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच घी और ऐड करेंगे। आप यहाँ घी पपीते की क्वांटिटी के अनुसार ऐड करें। अगर आप ज़्यादा पपीते के हलवे बना रहे हैं तो आप घी थोड़ा ज़्यादा ऐड करें। और यहाँ घी गर्म हो चुका है, तो इसमें हमने दोनों इलायची को कूट करके ऐड कर दिया है, जिससे कि घी में इलायची का फ्लेवर अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे ग्रेट किए हुए पपीते और इसे घी के साथ हमें अच्छे से मिक्स करना है। और इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। आप देख सकते हैं पपीता हमारा सॉफ्ट हो चुका है। चार से पाँच मिनट भूनने के बाद ये सॉफ्ट हो जाएगा। और इसे भूनते समय हमें गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे ही हम पूरे हलवे को बनाएंगे। और इसे इसी तरीके से लगातार चलाते हुए हमें सॉफ्ट होने तक पकाना है। इसे पकाते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। तो इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ कप दूध, और ये मलाई के साथ है। आप मलाई वाली ही दूध ऐड करें। आप इसमें दूध की जगह पे मावा भी ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ पर मलाई वाली दूध ऐड की है और इसे पपीते के साथ सूखने तक हम पकाएंगे। दूध ऐड करने से जो पपीता है वो अच्छी तरीके से पक जाएगा। kacche papite ka halwa हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो आप इस हलवे को एक बार बना करके ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएं कि आपका पपीते का हलवा कैसा बना। आप देख सकते हैं दूध डालने के बाद इसे पकाते हुए दूध हमारा गाढ़ा हो चुका है। तो इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो दो की जगह तीन टेबलस्पून या चार टेबलस्पून चीनी ऐड कर सकते हैं।
और इसे भी हलवे के साथ मिक्स कर लेंगे। तो धीरे धीरे चीनी जो है मेल्ट होगी और हमारा हलवा थोड़ा और पतला हो जाएगा। तो इसे लगातार चलाते हुए पूरी तरीके से सूखने तक हम इसे पकाएंगे। जब तक कि हलवे से घी रिलीज़ ना हो जाए तब तक इसे पकाते रहना है। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आप देख सकते हैं हलवा हमारा अच्छे से सूख चुका है और थोड़ा-थोड़ा घी इससे रिलीज होने लगा है। तो इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स और इसे हलवे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट के लिए और भून लेंगे, जिससे कि हलवा अच्छे से थिक हो जाए और इसमें से थोड़ा भी दूध का या कच्चे पपीते का टेस्ट नहीं आए। kacche papite ka halwa बन करके सर्व करने के लिए रेडी है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और हमने जो पिछले वीडियो में कच्चे पपीते की भुजिया की रेसिपी शेयर की थी, आप उसे भी ज़रूर ट्राई करें। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।